तो जैसे कि आपको पता ही आज का वडिंग सीजन चल रहा है और वडिंग सीजन में हम अपने हैर के साथ कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं तो कभी करतें हैं कभी स्टेट क्रते रहते हैं तो मैं आज एक ऐसी वीडियो लेके आहीं इपेसके सामने जो आपको इस वैडिंग सीजन में काफी हैल्फुल रहेगा तो जैसे की अपने थमनिल देख ही लिए होगा कि आज हम झाले को कर ने के संबद्द करने वाले हैं अगर आपके पास करणा नहीं है तो आपको कोई टेंशन लेनी की ज़रूरत नहीं है तो आप स्टेटनर से आराम सपने वालों को कल कर सकते हैं और किसी भी फंक्षन के लिए एक अच्छा सा लूप रियेट कर सकते हैं चले स्टाट करते हैं तो वैस हमें एक छुटा सा सक्षिन लेने हैं सबसे पहले बालों का और उसको ऐसे इस ट्रिटनर के चारो और घुमाके उसके अंदर से आसे बाहर को निकालना है और अब धीरे धीरे इसको नीचे की दरफ स्लाइट करना है इस ट्रिटनर को और आप चाहें तो इससे कम भी ब सकते हैं कि जितना कम आप बालों का सक्षिन लेंगे उतने अच्छी सापके बाल करल होंदे और बालों का वोल्यूम भी ज़्यादा दिखिएगा तो काईज यह है पहला कर्ल जोगी बहुत प्यारा लग रहा है तो ऐसी हम आपने सारे बालों को करते जाएंगे करता है तो गैस मेरे एक साइट की कर्लिंग हो चुकी है और यह मेरा थोड़ा सा बाल शूटे वे हैं तो मैं इनको भी कर लेती हूं अब मैंने दूर्शे साइट की कर्लिंग भी स्टार्ट कर दी है रही है और मेरे जो रहा हुपpower से थोड़ा सा फ्रि budsयोर के क्या आंब इसके बाद मैं अभी तो कुछ आपलाई ने की था है अब स्याइर हो तो इसके थोड़ा सा फ्रि मुं नहीं हो सकते हैं तो आपको थोड़ा पेश्इंност के साथ में एस अब करना पड़ेगा इसमें थोड़ा सा टाइम जाता है तो यह मेरा अल्मोस्ट हैर कर हो चुके है तो गैज यह मेरा फाइनल लुक और यह मेरे कर्ल्स तो गैज अगर आपको अपने कल को लोंग लास्टिंग रखने तो आप कोई भी अच्छा सा हैर स्प्रे यूज कर सकते हैं अगर आप चाहें तो आप करने से या स्ट्रेट करने से पहले आप कोई भी hair serum यूज़ कर सकते हैं इससे आपके बालों में जो है वो एक अच्छी सी शाहिन आएगी तो गाइस यह था मेरा आज का वीडियो आपके आपको यह वीडियो पसंद आये होगी और कोई वीडियो पसंद आये तो फ्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल और बैल आइकन को भी हिट कर दिना ताकि आपको जो मेरे वीडियो की न्योटिफिकेशन है वो म मैं विलूंगे आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में तो तक के लिए टाटा बाई बाई